नमस्कार दर्शकों, हमारे चैनल पर आपका स्वागत है। सिंधु घाटी सभ्यता से मिलता है भारत में हथकरघा का इतिहास। जब भी बात भारतीय हैंडलूम की होती है तो हमारा ध्यान खादी की ओर जाता है। हम सभी जानते हैं कि खादी जैसे प्राकृतिक फाइबर को गांधी जी ने अंग्रेजों से लड़ाई के वक्त दोबारा जिंदा किया था, लेकिन प्राकृतिक फाइबर इससे कहीं ज्यादा पुराना है। भारत का हथकरघा उद्योग अत्यंत विशाल होने के साथ हजारों साल पुराना भी है। इसके सबूत आपको रामायण से लेकर महाभारत तक में मिल जाएंगे। कुछ साक्ष्य यह भी बताते हैं कि भारतीय हथकरघा उद्योग लगभग 5000 वर्ष पुराना है, जो काफी लंबा समय है। यानी पिछले 5000 सालों से देश में हैंडलूम का इस्तेमाल कर खूबसूरत पहनावे डिजाइन किए जा रहे हैं। साथ ही भारत का कुछ बड़े देशों को हथकरघा कपड़ों के निर्यात का भी इतिहास रहा है। सिंधु घाटी के किसान कपास की कताई और बुनाई करने वाले पहले लोग थे। 1929 में आर्कियोलॉजिस्ट को मोहनजोदारो, जो अब पाकिस्तान है, में सूती कपड़ों के टुकड़े मिले थे, जो 3250 और 2750 ईसा पूर्व के बीच के थे। मेहरगढ़ के पास पाए गए कपास के बीज लगभग 5000 ईसा पूर्व पुराने थे। इसके अलावा 1500 और 1200 ईसा पूर्व के बीच लिखे गए वैदिक ग्रंथों में भी कपास की कताई और बुनाई का उल्लेख मिलता है। भारत परंपराओं को घर है। हालांकि जब अंग्रेज यहाँ आए तो उस वक्त हैंडलूम इंडस्ट्री बुरे दौर से गुजरी। पहले लोग प्राकृतिक फाइबर का इस्तेमाल खूब किया करते थे, लेकिन धीरे-धीरे सिंथेटिक फाइबर ने इनकी जगह लेनी शुरू कर दी। बुनकर भी समय के साथ पॉलिएस्टर जैसे सिंथेटिक फाइबर की ओर चले गए। पॉलिएस्टर जल अपशिष्ट बनाने के लिए जाना जाता है, जिससे जल प्रदूषण होता है। पुराने समय में लोग चरखे का इस्तेमाल कर रुई से कपड़ा बनाया करते थे। भारत के हर गांव में बुनकरों का एक अलग समुदाय हुआ करता था, जो चरखे जैसे छोटे उपकरणों का उपयोग कर गांव में रहने वाले लोगों के लिए हाथ से साड़ी, धोती आदि बनाया करते थे। अंग्रेजों की हुकूमत ने देश के हैंडलूम सेक्टर को खत्म करने में कोई कसर नहीं छोड़ी। उस वक्त भारत सिर्फ कच्चे कपास का निर्यातक रह गया था। धीरे-धीरे हथकरघा उद्योग को नुकसान होता गया और सिंथेटिक कपड़े ने उसकी जगह ले ली। मशीनों के आने से भारत के हैंडलूम सेक्टर को काफी नुकसान पहुंचा।
भारत के बुनकरों को अपना काम जारी रखने और भारत की परंपरा का समर्थन करने में मदद करने के लिए महात्मा गांधी ने स्वदेशी आंदोलन शुरू किया। लोगों ने सड़कों पर विरोध प्रदर्शन शुरू कर दिया और ब्रिटिश शासन द्वारा उन्हें दिए गए सिंथेटिक फाइबर को जला दिया। स्वदेशी आंदोलन के दौरान भारतीयों ने कई सारी मिलें भी नष्ट कर दी। भारत में आज प्राकृतिक फाइबर के दाम काफ़ी बढ़ गए हैं, जिसकी वजह से आम आदमी को इसे खरीदने से पहले कई बार सोचना पड़ता है। नेचुरल फाइबर महँगा होने की वजह से आम आदमी की पहुँच से दूर हो गया है। वहीं नेचुरल फाइबर महँगा ज़रूर मिल रहा है, लेकिन इसका मतलब यह नहीं कि बुनकर भी ज़्यादा पैसा कमा रहे हैं। इसमें कोई शक नहीं कि हमारे देश का हैंडलूम सबसे खूबसूरत है, जो हमें हमारी परंपरा के सबसे करीब भी ले जाता है। जब भी आप कोई पारंपरिक कपड़ा खरीदते हैं तो निश्चित तौर पर अपनी परंपरा और संस्कृति के बेहद करीब महसूस करते हैं। हाथ से बुने गए कपड़े की बात ही कुछ और है, जिसे शायद ही कभी कोई तकनीक कॉपी कर पाएगी। अगर आपको यह वीडियो पसंद आया है तो कृपया इसे लाइक करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।